नमस्कार दोस्तों, welcome back to Money Matters। बात करेंगे आज rain industries लिमिटेड के ऊपर। पिछले कुछ दिनों से उसके ऊपर काफी क्वेश्चंस आए हैं, आज इसका नंबर लगा है, ऐसे ही आपके स्टॉक का भी नंबर लगेगा। कमेंट करते रहिए, मेरे पास सब चीज नोट डाउन रहती है, लेकिन क्षमा चाहूंगा अगर थोड़ी सी मेरी तरफ से डिले होती है तो कोशिश करूंगा थोड़ी फ्रीक्वेंसी और बढ़ाऊं वीडियो की, लेकिन एनालिसिस करने में मुझे भी थोड़ा समय लगता है ताकि आप उस चीज़ को समझ पाएँ, उसका उपयोग कर पाएँ, उसका फायदा ले पाएँ। तो rain industries का आज नंबर लगा है, आपका कोई क्वेश्चन हो कमेंट बॉक्स में बिंदास आप बता सकते हैं। रेन इंडस्ट्री के ऊपर क्वेश्चंस तो आ ही रहे थे, साथ में सोशल मीडिया पे यह भी बताया जा रहा था कि रेन इंडस्ट्री आने वाले समय में 2, 3, 4 गुना भी हो सकता है और इसको लेकर काफी ज्यादा चर्चा जो वो मार्केट में हो रही थी। तो मुझे लगा आपके साथ जरूर शेयर किया जाए आज की डेट में इसका एनालिसिस क्या बोलता है। लेकिन इस एनालिसिस को आपको अपनी एजुकेशन के लिए काम में लेना है और अपने एडवाइजर के साथ कंसल्ट करना बिल्कुल मत भूलिएगा कि आपको करना क्या है। वो गाइड आपको आपका एडवाइजर कर सकता है या फिर आपकी बौद्धिक क्षमता इतनी होनी चाहिए कि आप उस चीज़ को समझकर आगे अपने डिसीजंस ले पाएं। किसी भी तरह के लाभ हानि की जिम्मेदारी कोई दूसरे व्यक्ति की नहीं हो सकती, आपको स्वयं ही उसका डिसीजन लेना होगा। तो अब करते हैं बात rain industries के ऊपर। सबसे पहले इसके बेसिक डाटा को समझिए। स्टॉक में 2016 से 18 के बीच में, सॉरी 17-18 के बीच में एक अच्छी तेजी आई थी। ये वाली जो तेजी थी काफी अच्छी थी। डिस्क्लोजर के तौर पे बता दूं, इस तेजी में मैंने भी बहुत अच्छा प्रॉफिट कमाया था, लेकिन लास्ट में मेरा प्रॉफिट कमाने के बाद मैंने यहां पर भी काफी टाइम तक इसको होल्ड रखा। Then मैंने इसको एग्जिट किया, तब मैंने एक ट्रेड में इसमें लॉस भी किया था। ये 2018 की बात है, मैं इसमें स्विंग्स खेलता था और 2018 में मैंने बाद में इसमें लॉस भी बुक किया था। 17 में कमा के 18 में एक लॉस भी मैंने बुक किया था। उसके बाद स्टॉक बहुत बुरी तरीके से नीचे आता है, then again ऊपर, then नीचे। राइट now क्या हुआ, अपने हाई से स्टॉक कोविड तक 91% तक टूट गया। 91% क्यों? जो छोटे समय में बड़ा चलते हैं वो बड़े समय में बहुत छोटा चलते हैं। आज भी जो स्टॉक बहुत तेजी में है, 5-10 गुना 20 गुना हो गए साल भर के पीरियड के अंदर, जयराम जी की कर लेंगे अपन भी आज के 2-3 साल बाद में क्या होता है, वो वहीं पे खड़े मिलेंगे। रिटर्न्स नहीं आ सकता वहां पे, चाहे वो गिरे चाहे ना गिरे, रिटर्न्स नहीं आएंगे। वो खड़े हो सकते हैं या फिर गिरेंगे, लेकिन वहां पे अपसाइड नहीं आएगी बाद में। तो ये देखिए जिस टाइप से है, एक्सेप्शन हो सकते हैं एक आध स्टॉक का, बाकी 10 में से 9 स्टॉक तो गिरेंगे ही गिरेंगे या खड़े हो जाएंगे। तो 90% गिरने के बाद यहां से एक अच्छी अपसाइड आई, स्टॉक ने हाफ रिकवरी की, लेकिन वहां से फिर से 53% स्टॉक टूटा, इस स्विंग हाई से 53% टूटा और यहां अपने ऑल टाइम हाई से अभी भी स्टॉक 61% डाउन पे आपको मिल रहा है। तो क्या ये वाकई में यहां पे एक वैल्यू बाय है या नहीं है, कंपनी के फंडामेंटल्स कैसे है, चलिए उस पर चर्चा करते हैं और सारी चीज समझेंगे। लेकिन सबसे पहले हम देखेंगे फंडामेंटल, और फंडामेंटल से पहले चलते हैं एक बार आज के वीडियो स्पॉन्सर की तरफ। वीडियो में आगे चलने से पहले बात करेंगे M stocks by Mirae Asset. Mirae Asset का Mutual Fund इंडस्ट्री में बड़ा नाम है और इनका एक ब्रोकर है mstocks। ये एक ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म है जहां पर ZERO Brokerage पे ट्रेडिंग होती है और यहां पे दिन के लाखों ऑर्डर्स जो वो लगते हैं। 145 करोड़ की ब्रोकरेज उन्होंने बचाई है अपने 8.5 लाख क्लाइंट्स की पिछले एक साल में। अगर इनमें देखना चाहें तो आपको MTF facility मिलती है, लोवेस्ट मिलती है अपनी इंडस्ट्री में 6.99 पे। स्टॉक फ्यूचर ऑप्शन सब जगह आप ट्रेड कर सकते हो, करेंसी में, Mutual Fund, IPOs ये भी आप कर सकते हो। यहाँ पे zero brokerage and no hidden charges जो है वो एक ब्रोकर क्लेम करते हैं, तो इस ब्रोकर को जरूर देखिए। अगर आपको ट्रेडिंग अकाउंट खुलवाना है तो आपको जरूर कंसिडर करना चाहिए। एक साल में इनकी अचीवमेंट्स को आप देख सकते हो, 8.5 लाख से ऊपर यूजर्स हो चुके हैं इनके और इन्होंने इतनी ब्रोकरेज बचाई है। ऐप की रेटिंग काफी अच्छी है यहाँ पे और रिटेल होल्डिंग जो है वो क्लाइंट्स की वो आप देख सकते हो। टर्नओवर, MTF book और ट्रेड्स 34 करोड़ से ज्यादा ट्रेड्स अभी तक हो चुकी है। तो यहाँ पर आपको 999 रुपीज में जीरो ब्रोकरेज मिल जाती है। हालांकि और भी बहुत सी फैसिलिटीज है, लेकिन 999 का प्लान जो है जीरो ब्रोकरेज फॉर लाइफ है अक्रॉस ऑल प्रोडक्ट्स। यहाँ पे आप ध्यान रखिए, एक बार 999 देकर आप अपनी ब्रोकरेज को जीरो कर सकते हैं। इसके अलावा और भी बहुत सी फैसिलिटीज है, आप उसको डिस्कस कर सकते हैं, स्टडी कर सकते हैं इसकी वेबसाइट पे। और अगर मैं यहाँ पे आपको दिखाना चाहूँ इसकी मार्जिन ट्रेडिंग फैसिलिटी के बारे में, तो यहां पे आप देखेंगे कि लोवेस्ट है इंटरेस्ट रेट इनकी मार्जिन ट्रेडिंग फैसिलिटी में। होल्डिंग पीरियड पे कोई लिमिट इनकी नहीं है। Life time zero brokerage on all MTF orders जो ये क्लेम कर रहे हैं। और अगर नॉर्मल हो तो यहाँ पे mstocks का और नॉर्मल ब्रोकर का अगर आप कंपैरिजन करें तो आपको इलस्ट्रेशन पर्पज से मैं दिखा रहा हूं, इतनी ज्यादा सेविंग्स आपकी हो सकती है। ये mstocks का है मार्जिन ट्रेडिंग फैसिलिटी। और देखिए मार्जिन ट्रेडिंग फैसिलिटी किसके काम की है। मान लीजिए मैं किसी ट्रेड में बड़ा कॉन्फिडेंट हूं बट मेरे पास फंड नहीं है, तो मार्जिन ट्रेडिंग फैसिलिटी काम की होती है। उसमें मुझे अपना रिस्क रिवॉर्ड देखना है कैसे है और क्या मैं इस इंटरेस्ट को इतने टाइम में कवर कर सकता हूं। उस हिसाब से मुझे एक ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म चाहिए और लो इंटरेस्ट पे अगर वो काम हो जाए और अपनी मैनेजमेंट कर पाऊं तो यहाँ पे MTF facility मेरे बहुत काम की हो जाएगी। तो mstocks bye Mirae Asset, इसको आप जरूर देखिए। लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया है और कमेंट में भी पिन कर दिया है। तो अब हमारे सामने चल रहे हैं rain industries के फंडामेंटल्स। यहां पर देखिए कंपनी करती क्या है। कंपनी वर्टिकली इंटीग्रेटेड प्रोड्यूसर है, किसका? कार्बन का, सीमेंट का और एडवांस मटेरियल प्रोडक्ट्स की कंपनी मैन्युफैक्चरर, ये आपको पता होनी चाहिए। हेडक्वार्टर इंडिया में है और रेन की मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज है 8 कंट्रीज में अक्रॉस 3 कॉन्टिनेंट्स। 8 कंट्रीज और 3 कॉन्टिनेंट्स में कंपनी मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी, यानी छोटी मोटी कंपनी तो नहीं है, बड़ी कंपनी है। कंपनी CPC जो कैल्साइन पेट्रोलियम कोक होता है, इसको बनाने में टॉप लीडर है वर्ल्ड के अंदर। CPC के बारे में अगर आप ज्यादा जानकारी चाहते हैं तो एक बार गूगल इसके बारे में सारी डाटा कर लीजिए कि इसका यूज क्या होता है, आपको आइडिया लग जाएगा। मैं इतना डिटेल वीडियो नहीं बना रहा वरना वो 2 घंटे पार चला जाएगा। आगे देखिए कंपनी की कैपेसिटी क्या है, वो यहाँ पे आपको दिख रही होगी। 2.4 ट्रिलियन CPC बनाती है, 1.5 मिलियन टन्स का जो है यहाँ पर एनुअल तार डिस्टिलिंग कैपेसिटी है। और यहाँ पर आप देखेंगे सीमेंट प्रोडक्शन की कैपेसिटी भी कंपनी की लिखी हुई है। अगर आगे चले, इसकी सब्सिडरी है जिनके थ्रू ये काम कर रही है, जिसमें रेन कार्बन है और रेन सीमेंट्स है। ये साउथ इंडिया के अंदर जो है वो इस कंपनी का सीमेंट बिजनेस काफी है। साउथ इंडिया में अगर आप हैं और अगर वीडियो देख रहे हैं तो आप कमेंट में बता भी सकते हैं। रेन की सीमेंट वहां पर काफी अच्छी चलती है। यहाँ पे देखिए कैसे पैसा कमाती है। CPC से कंपनी का 39% का रेवेन्यू आता है। देखिए CPC से 39% रेवेन्यू कंपनी लाती है। कोल तार पिच से जो है वो यहाँ पे रेवेन्यू आता है 26 का, अदर कार्बन से 16% का, रेजिन से 10% और सीमेंट से सिर्फ 7% की रेवेन्यू आती है। तो सीमेंट का कोई मेजर रोल नहीं है, ज्यादातर रोल सीपीसी का है। ये जो है इसका शॉर्ट फॉर्म है सीपीसी या फिर कोल तार पिच, यहाँ पर इन दो का ज्यादा रोल जो है वो रहता है। आगे बात करते हैं यहाँ पर सेगमेंट कौन सा है, तो सेगमेंट में कार्बन सेगमेंट से 70% रेवेन्यू कंपनी लाती है, एडवांस मटेरियल से 22% की रेवेन्यू और सीमेंट से सिर्फ 7% की रेवेन्यू आती है। अब कार्बन के अंदर जो चीजें थी वो हमने ऑलरेडी ऊपर डिस्कस करी है। आगे चलते हैं, यहां पर लोकेशन वाइज ब्रेकअप को समझो। ये कार्बन का लोकेशन वाइज ब्रेकअप है क्योंकि जहां से मेजर रेवेन्यू आती है हमें वही समझना है। तो अमेरिका से 40% की रेवेन्यू आती है कार्बन की, और यूरोप से 36, एशिया से 13, मिडल ईस्ट से 8% और अफ्रीका से कंपनी की थोड़ी बहुत रेवेन्यू आती है। तो बहुत इसका बड़ा मार्केट शेयर है, बहुत बड़ा इसका कैप्चर है business. Location wise breakup overall देखिए इसका, तो यूरोप से 35%, अमेरिका एक्स यूएसए यहां पर 18%, और अगर बात कर ले इंडिया की 17%, यूएसए से 16, 17, अदर कंट्रीज से 7% और एशिया एक्स मिडल ईस्ट से लगभग 5% की रेवेन्यू कंपनी लाती है। तो काम तो इसका बहुत जगह है, बिजनेस काफी फैला हुआ है। वो एक मूवी में डायलॉग है ना, हमारा बिजनेस काफी फैला हुआ है, वो यही वाला है, बिजनेस काफी फैला हुआ है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट ब्रेकअप को देखिए, एडवांस मटेरियल से 25%, सीमेंट से 6%, मतलब सीमेंट का सिर्फ 6-7% का ही रोल है, ये पता कर लीजिए। ज्यादातर रोल एडवांस मटेरियल का है सेकंड नंबर पे, और फर्स्ट नंबर पे होगा कार्बन का। कार्बन से 60-70% की रेवेन्यू भी आती है और ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी आता है। अब इसके बेसिक लेवल फंडामेंटल्स को समझिए। यहां पर बात कर लेते हैं। मार्केट कैप सिर्फ 6000 करोड़ की है इस कंपनी की, 6000 करोड़ के आसपास की मार्केट कैप है। स्टॉक का पी 20 पे चल रहा है। करंट मार्केट प्राइस देखिए 180 के आसपास है। अब इंटरेस्टिंग चीज, बुक वैल्यू 253 है। तो this is an undervalued company as per the book value formula. अब इसका मतलब ये नहीं कि अभी जाके बाय कर ले, अंडर वैल्यूड है ये पता चलता है बुक वैल्यू के हिसाब से कि जो अपनी बुक वैल्यू से नीचे ट्रेड कर रही है, यानी इसकी कुटाई अननेसेसरी मार्केट ने कर रखी है। पहला रीजन ये हो सकता है। दूसरा हो सकता है कोई रीजन है जो आपको और मुझे नहीं पता। ये दो कहानी हो सकती है, वो हम चार्ट पे समझेंगे। लेकिन यस, ये चीज काफी इंटरेस्टिंग है। यहाँ पे अगर मैं करंट मार्केट प्राइस से बुक वैल्यू जाता हूं, 180 से अगर 250 जाए तो लगभग हो गए 70 पॉइंट, 70 से 75 प्लस, 70 से 75 रुपीज जो है वो स्टॉक ऊपर बुक वैल्यू तक जा सकता है। यहां पर खाली इतनी बात करें तो 180 का स्टॉक अगर 70 से 75 रुपए ऊपर जाता है, 70 से 75 रुपए ऊपर गया तो लगभग 40 से 45% की अपसाइड तो आपको यहीं पे मिल जाती है। नोट डाउन करिए इस चीज को, तो ये भी नोट डाउन करने वाली बात बनी। आगे देखिए, ROC 17 है, ROE 19 है, ठीक ठाक है, खराब नहीं कह सकते, अच्छी मानी जाएगी। प्रमोटर्स की होल्डिंग कम है, 41% ही है, काफी कम मानी जाएगी। डेट एक इश्यू है, this is an issue, this is a great point and this is a late point, ये खराब पॉइंट है डेट होना। मेरे को वो कंपनीज पसंद ही नहीं आती जिनपे डेट 1 से ऊपर का हो। पहली बात तो डेट होना ही नहीं चाहिए, 1 से ऊपर का है तो मैं थोड़ा सा जयराम जी कर लेता हूं। EPS काफी अच्छा माना जाएगा, 8 रुपए का EPS है, अच्छा कहेंगे इसको। अनप्लेज है प्रमोटर की होल्डिंग, बहुत बढ़िया बात है।
प्रॉफिट की ग्रोथ -76% रही है, जो नेगेटिव चीज है, लेकिन इसी वजह से शायद गिरावट हुई। फ्री कैश फ्लो कंपनी का अच्छा माना जाएगा 3000 करोड़ का। यहाँ पे market cap to sales under valued है, कंपनी अंडर वैल्यूड है मार्केट कैप टू सेल्स पे। पीईजी रेशियो के हिसाब से तो अंडर वैल्यूड नहीं आती, but market cap to sales में अंडर वैल्यूड है। कंपनी का इन्वेंट्री टर्नओवर सिर्फ 3.7 का है, जो कि दिखाता है कि कंपनी अपना पूरा यूटिलाइजेशन नहीं कर पा रही है। तो ये फुल यूटिलाइजेशन करेगी और अगर इन्वेंट्री टर्नओवर अच्छा बैठ गया तो कंपनी में ग्रोथ आ सकती है। ये बेसिक लेवल फंडामेंटल है, यहाँ पे जजमेंट नहीं लेना। पीई को अगर इंडस्ट्री की पीई के साथ कंपेयर करें तो वो 40 के लगभग है, तो यानी दोगुना होने का चांस तो यहाँ पे भी दिखता है। काफी पॉइंट ऐसे हैं जो अंडर वैल्यूड दिखाते हैं, लेकिन एक आध पॉइंट ऐसे हैं जो कि हमें थोड़ा सा कंसर्न भी यहाँ पे दे देते हैं। आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वार्टरली रिजल्ट्स को देखिए। यहाँ पर कंपनी की ग्रोथ आप देखिए क्या मेंटेन है क्या। यस, क्वार्टरली रिजल्ट्स तो काफी अच्छे आए थे, यहाँ ये 4 क्वार्टर तो काफी अच्छे थे, लेकिन पिछले 2 क्वार्टर से अच्छे रिजल्ट्स नहीं आ रहे। साथ में अब कंपनी का जो अपकमिंग रिजल्ट है वो मैं आपको बताऊं, शायद 23 फेब को आएगा, 23 फेब को। तो मुझे इस कंपनी के मैनेजमेंट से ये चीज़ की दिक्कत है। अब देखिए मेरे होने से उनको फर्क नहीं पड़ेगा, बट एक्चुअली जब दिसंबर में कंपनी का क्वार्टर एंड होता है, आप 2 महीने बाद, आप इतनी बड़ी कंपनी हो, इतनी बड़ी मतलब आपका इतना फैला हुआ बिजनेस है, आपके शेयर होल्डर्स का नंबर काफ़ी ज़्यादा है, लगभग 2-2.5 लाख शेयर होल्डर्स इस कंपनी को होल्ड करते हैं पब्लिक में, तो आपको 1.5-2 महीना लेट रिजल्ट नहीं देने चाहिए। चलो 20 दिन 25 दिन समझ में आता है, लेकिन 2-2 महीने आपको बोर्ड मीटिंग उसी हिसाब से अरेंज करनी चाहिए कि आप कंप्लायंसेस उस हिसाब से कर सकते हो। मुझे बताने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि जब मैं अपने चार्टर्ड अकाउंटेंट और कंपनी सेक्रेटरी के एग्जाम देता था तो हम सारी चीज़ पढ़ते थे। मैं फाइनल में था तो मैं सारी चीज़ें पढ़ता था, सारी चीज़ करते थे। तो मैनेजमेंट हो सकता है, बिल्कुल कर सकते हो आप। और अगर आप अपनी बोर्ड मीटिंग को उसी हिसाब से शेड्यूल कर लो कि नहीं, हमें जो है रिजल्ट जो है वो तुरंत प्रभाव से देना है, यानी 10-20 दिन के अंदर क्वार्टर एंड होने के बाद देना चाहिए, 2-2 महीने लेट देना अच्छी बात नहीं होती है। 23 फेब को इस कंपनी का रिजल्ट आने वाला है। यहां पर अगर आप देखेंगे पिछले सितंबर से इस सितंबर को ही हम देख सकते हैं, तो यहां पर 5,500 करोड़ की सेल्स थी जो इस सितंबर में टूटी। प्रॉफिट 429 करोड़ से लॉस में कंपनी आ चुकी थी लास्ट सितंबर में, लेकिन अभी दिसंबर का रिजल्ट देखा जाएगा, बट उसमें अभी 10-15 दिन का टाइम है, उसके बाद ही वो देख पाएंगे। अगर हम इसको इतने डाटा को समझे तो हमें पता चलेगा कंपनी की देखिए बार बार यहाँ पे मार्जिन्स में इश्यू आने शुरू हो चुके थे। देखिए मार्जिन्स घटते गए हैं कंपनी के लगातार, तो मार्जिन्स घटे हैं तो प्रॉफिटेबिलिटी पे इफेक्ट आया है और इसी वजह से कंपनी का यहाँ पे हमें लॉस भी देखने को मिला है। इंटरेस्टिंग चीज देखिए इंटरेस्ट को, ये इंटरेस्ट मैंने मार्क किया, देखिए कंपनी का इंटरेस्ट लगातार बढ़ते जा रहा है। क्यों बढ़ते जा रहा है? क्योंकि लोन इस पर ज्यादा हो गया है, डेट काफी ज्यादा है, तो वो हमें देखना होगा और उस चीज को समझना भी होगा। मार्जिन आप मेंटेन नहीं कर पा रहे, आपका डेट ज्यादा हो रहा है, तो डेफिनेटली पनिशमेंट आपको मिलेगी, उसी हिसाब से आपका काम हुआ है। बीच में अगर आप देखेंगे 19 रुपीज 87 पैसा कंपनी का ईपीएस गया था, जो कि माइनस में 2.68 आ गया, तो market will definitely punish you accordingly. उस टाइम पे आपके मार्जिन्स काफी अच्छे थे, लेकिन इस बार जून में आपने वो भी मार्जिन्स मेंटेन नहीं किए। लास्ट ईयर दिसंबर में जो आपकी सेल्स थी, देखते हैं इस बार क्या आती है, अभी फिलहाल हमारे पास उसकी कोई सूचना नहीं है। आगे बात करते हैं यहाँ पर जो अवेलेबल डाटा है उसमें ये वाला जो डाटा है कि यहाँ पे अगर आप देखेंगे प्रॉफिट एंड लॉस को, तो ये आपको पूरा प्रॉफिट एंड लॉस पता चल रहा है कई सालों का, ये आपको दिख रहा होगा प्रॉफिट एंड लॉस जो है इस हिसाब से आ रहा है कंपनी का। अगर आप देखिए पिछले ट्रेलिंग 12 मंथ का, तो आपको पता चलेगा कि 409 करोड़ का प्रॉफिट, 19,000 करोड़ की सेल्स, जो कि पिछले एक साल से काफ़ी कम दिख रही है, ये एक साल से काफ़ी कम नजर आ रही है, ये भी हमें समझना होगा। अगर आप पीछे से ओवरऑल ग्रोथ को उठा के देखेंगे तो भी आपको पता चलेगा ग्रोथ पहले तो काफ़ी अच्छी रही, लेकिन बाद में यहाँ पर अगर आप प्रॉफिटेबिलिटी के टर्म्स में देखेंगे तो एक पोज लग गया था। अगेन एक प्रॉफिट अच्छा आता है यहाँ पे, then again एक यहाँ पे पोज लग जाता है अगले ही साल। तो ये कंपनी के लिए ग्रोथ तो आनी चाहिए थी, बट वो आई नहीं है उस हिसाब से जिस हिसाब से मार्केट एक्सपेक्ट करता है, तो वो उसको मेंटेन नहीं कर पाया और मार्केट उसी के अकॉर्डिंग आपको पनिशमेंट भी दे रहा है। अगर आप बैक इन 2017-18 जाएंगे तो प्रॉफिट देखिए ये वाले कितने अच्छे प्रॉफिट थे, उसके बाद में लगातार प्रॉफिट टूटते गए, then एक साल अच्छे आते हैं और अभी भी आप 400 करोड़ के आसपास का प्रॉफिट लेके बैठे हैं। और आपको ये भी समझना होगा जब आप 2017-18 में प्रॉफिट ला रहे थे तो आपका ईपीएस देखिए कितना ज़्यादा था, अभी आपका ईपीएस देखिए कितना कम हो चुका है। तो अगर आपको वैल्यूएशंस चाहिए तो उसी हिसाब से आपको ईपीएस भी मेंटेन करना होगा। आगे बात करते हैं यहाँ पे कंपनी के ग्रोथ की। तो अगर हम ग्रोथ को यहाँ पे समझ लें, सेल्स ग्रोथ को देखिए 10 साल की, 5 साल की, 3 साल की ठीक ठाक ग्रोथ रही है। Overall long period of time company ने ग्रोथ अच्छा किया है और कंपाउंडेड प्रॉफिट ग्रोथ भी ठीक ठाक रही है, लेकिन पिछले ट्रेलिंग 12 मंथ में माइनस आ चुकी है क्योंकि लॉस कंपनी ने पोस्ट किया था। आगे बात करते हैं यहाँ पे स्टॉक प्राइस सीएजीआर की, तो 10-12% से सीएजीआर मिलता है, इससे ऊपर नहीं मिला है as per current data. Return on equity company का लगभग अगर आप एवरेज निकालेंगे तो 13 से 15% के बीच में आता है, इससे ऊपर का रिटर्न ऑन इक्विटी कंपनी का नहीं है। आगे देखते हैं, यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे इस कंपनी के बैलेंस शीट पे। तो यहाँ मुझे इश्यू लगता है कंपनी के इस चीज़ से, यहाँ पर ये जो चीज़ है यहाँ से मुझे इश्यू है, यहाँ से मुझे दिक्कत है। ये हालांकि डाटा मेरे पास काफ़ी पीछे का अवेलेबल है, अभी का अवेलेबल नहीं है, बट कंपनी के ऊपर डेट जो बढ़ता गया वो एक इश्यू वाली चीज़ है, ये हमें ध्यान देना होगा, पीछे से काफ़ी बढ़ता आ रहा है। अगर शेयर होल्डिंग पैटर्न को समझ ले तो हमारे पास दिसंबर का शेयर होल्डिंग पैटर्न है, प्रमोटर्स की होल्डिंग एज it is है, कोई चेंज नहीं है। यहाँ पर FIIs ने अपनी होल्डिंग कुछ कम कर दी है 4% के लगभग से, ये आपको दिख रहा होगा। और अगर DIIs की बात करें तो उनकी होल्डिंग थोड़ी सी स्लाइटली बढ़ी है, कुछ खास नहीं बढ़ी है। अगर बात कर लें यहाँ पे पब्लिक की होल्डिंग की, तो पब्लिक 41% से 46% पे जा चुकी है, लगभग 3.5-4% की होल्डिंग वहां बढ़ी है। और देखिए कंपनी के 2,30,000 शेयर होल्डर्स है, तो कंपनी को इतना डिले नहीं करना चाहिए एज पर my view, ये नहीं होना चाहिए। उसके आप एक्सक्यूज दे सकते हो, इस वजह से होता है, इस वजह से होता है, भाई मुझे एक्सक्यूज नहीं सुनना, रिजल्ट आने चाहिए तो कंपनी के हाथों हाथ आने चाहिए, इतना लेट नहीं होना चाहिए। अब चलिए आगे बात करते हैं हम चार्ट पे, देखते हैं कि कंपनी का चार्ट क्या बोलता है। तो अब हमारे सामने चल रहा है रेन का मंथली चार्ट, यहाँ पे हमें सारी डिटेल दिख रही है। चलिए इसको मिटाते हैं, इस डाटा को हम मिटा देते हैं यहाँ से, ताकि हमें एक बेसिक आइडिया लग पाए कि रेन इंडस्ट्री में आज की डेट में क्या हो रहा है। देखिए रेन का बेसिक लेवल डाटा है, इस डाटा को आप समझते हैं। यहाँ पर मैं सिर्फ इतना आपको दिखाना चाहता हूँ, गिरावट के बाद ये अपसाइड आई, फिर एक गिरावट आई, फिर एक अपसाइड आई। अब आप इस लेवल को और इस लेवल को देखिए, पिछले कितने ही महीनों से लगभग अगर आप देखेंगे तो 2 साल होने को आ जाएगा, अभी 2024 आ चुका है, 2 साल से स्टॉक इसी रेंज के अंदर जो वो अटका पड़ा है, जहां पर नीचे में 140 130 रुपए के आसपास एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट है, 130 के आसपास एक सपोर्ट है। और ऊपर में अगर बात करूं, यहां पर मैं आपके सामने लेवल लगा दूं तो ये लेवल लगभग निकल के आएगा मेरे सामने 210 रुपए के आसपास का। 210 के ऊपर और 130 के नीचे स्टॉक में दिक्कत है, तब तक हम कुछ भी नहीं कर सकते। देखिए ये चीज़ आपको मेंटेन करनी होगी, इसको समझना होगा। या तो आप इस पॉइंट को काटो या इसको काटो, तब तक ये कंसोलिडेशन रेंज में है। तो मंथली चार्ट पे ट्रेंड क्या है, मंथली ट्रेंड हमें पता लग गया रेन का, मंथली ट्रेंड is sideways. ये क्या है, साइडवेज है, तो ये हमें पता चला, इतना क्लियर हुआ। आगे समझो, ये वेव का हाई और ये वेव का लो, जहां कटेगा उधर फटेगा, सिंपल कहानी। हाई और लो जहां कटेगा उधर फटेगा, ये हमें मंथली चार्ट जो है वो बोल रहा है। हालांकि चांसेस क्या है वो भी हम समझ लेते हैं। आइए अब इसको ध्यान से देखिए, थोड़ा सा मैं आपको ध्यान से दिखाता हूँ चार्ट को जूम करके। ये वेव ऐसे लगा है स्टॉक, उसके बाद देखिए नीचे ऊपर नीचे ऊपर करता रहा है स्टॉक। यहां से नीचे जाने को भी स्टॉक बार बार मना कर रहा है कि 140 के नीचे भी नहीं जाऊंगा। और ऊपर में स्टॉक देखिए इस रेजिस्टेंस को काटने के लिए अटेम्प्ट किया है, अभी इसी महीने इसने 200 रुपए के लेवल को टच भी किया है, तो ये काफी हद तक स्लाइटली पॉजिटिव होने की कोशिश भी कर रहा है। तो मंथली चार्ट साइडवेज है लेकिन पॉजिटिव होने की कोशिश कर रहा है, अबाउट टू टर्न बुलिश है, ये हमें नोट डाउन करना होगा। आइए आगे चलते हैं वीकली चार्ट पे, क्या पता यहाँ पे कुछ सिचुएशन डिफरेंट हो और सिनेरियो डिफरेंट नजर आए। लुक एट this, ये वीकली चार्ट है। यहाँ इंपॉर्टेंट चीज को देखिएगा ध्यान से कि ये जो तेजी आई है, this is a direct wave तेजी। तो एक ही वेव में ऐसी तेजी आई है जहां पे स्टॉक 150 से सीधा 200 आ गया, यानी अगर आप देखेंगे 30-35 टका स्टॉक ने सीधा एक रनअप ले लिया है यहाँ पे। तो अब स्टॉक वापस करेक्ट भी कर रहा है वहां से, अपने हाई से, मतलब रिसेंट हाई से 200 से 180 आ गया, 10% करेक्ट हो गया। तो यहां पर जिन बुल से यहां मिस हुआ है वो डेफिनेटली यहां पे बाय ऑन डिप के लिए बैठे होंगे अगर ये तेजी रियल है तो। लेकिन इसका रियल कंफर्मेशन आएगा इन लेवल्स के ऊपर, ये 210-15 के ऊपर आएगा, 210-15 के ऊपर कटेगा तब जाके कुछ कंफर्मेशन आएगा, तब तक हम कंफर्मेशन के तौर पे कुछ भी नहीं कह सकते। लेकिन हाँ, यहाँ पे भी ट्रेंड क्या है, इसी वे में अटका हुआ है और साइडवेज ट्रेंड के अंदर स्टॉक जो है वो भी खड़ा है। ये आपको देखना होगा कि इतना बड़ा सेलिंग प्रेशर जो था यहां पर बार बार स्टॉक जाके रुक रहा था, वो इस बार अब्जॉर्ब हो चुका है और स्टॉक अब अटेम्प्ट कर रहा है कि मुझे यहां से निकलना है। तो एक पॉजिटिव साइन तो है, लेकिन अभी तक कंफर्मेशन नहीं है। एक होता है देखो इंडिकेशन आना, एक होता है कंफर्म हो जाना। हमें पता चल जाता है ना कि इस इंसान ने ऐसा किया है, हमें लगता है, फिर पता चलता है नहीं तूने ही ऐसा किया है, वो होता है कंफर्मेशन। तो हमें कंफर्मेशन नहीं है, इंडिकेशंस आ चुके हैं। इसको कन्वर्ट करते हैं, चलिए डेली चार्ट पे, क्या पता पिक्चर कुछ और नजर आए। ये डेली चार्ट मैंने आपके सामने इस कंपनी का लगाया, rain industries का, जहां पर मैंने 200 दिन का मूविंग एवरेज भी आपके साथ जोड़ा। बट लुक एट this, इस कंपनी ने 200 दिन के मूविंग एवरेज को फिलहाल कोई रेस्पेक्ट नहीं दी है, ये टाइम पास करे जा रहा है और टाइम पास जोन में है। यानी यहां पर ये स्टॉक जो है ऊपर तो निकलने की कोशिश कर रहा है, बट फिलहाल कोई सेटअप यहां पे नहीं बना हुआ। If we are looking for a setup then there is no setup. So अगर मैं डेली चार्ट की बात करूं तो डेली चार्ट भी अभी क्या मोमेंटम है, साइडवेज है। ये साइडवेज टू बुलिश कह सकते हैं डेली को, साइडवेज टू बुलिश। और अगर वीकली चार्ट की बात करें तो weekly chart is sideways only. Monthly chart की बात करें तो वो भी साइडवेज है, वो बुलिश नहीं है। तो ये साइडवेज तरफ ज्यादा है चार्ट, बुलिश होने में भी समय है, इतना हमें पता चला। अब करना क्या है वो देखते हैं। कंपनी के फंडामेंटल्स हमने समझे, क्या पता कंपनी में कुछ वैल्यू निकल के आ सकती हो या कुछ हो सकता हो, तो उन चीज़ों को हमें ध्यान में रख के अभी डिसीजन लेना होगा। बात करते हैं सबसे पहले इस कंपनी के अगेन मंथली चार्ट पे कि आज की डेट में क्या क्या संभावनाएं हैं, इसको हमें समझना होगा। अब देखिए सबसे इंपॉर्टेंट लेवल जो है नीचे में, वो मैंने एक लेवल लगा रखा है, that is ₹128। आप इसको 128 या 130 समझ सकते हो। आप देखिए ध्यान से, इस लेवल के नीचे स्टॉक जब तक था तब तक देखिए वो बेयर्स की ग्रिप में था, आप ध्यान से देख सकते हो। यानी आज की डेट में अगर स्टॉक इस लेवल के नीचे जाता है तो लॉन्ग टर्म में इश्यू क्रिएट हो जाएंगे, ये हमें पता चल रहा है, लॉन्ग टर्म में इश्यू क्रिएट होंगे। और अगर ऊपर की बात करें तो 210-15 का लेवल जो है इसके ऊपर काटने के बाद स्टॉक में एक अच्छा मोमेंटम क्रिएट हो सकता है, ये भी हमें पता चल रहा है। जहां पर स्टॉक के लिए 240, 260, 280 के गेट खुलते हुए नजर भी आएंगे, बट वो आगे की बात करेंगे, अभी स्विंग में बात करेंगे उसकी। लेकिन ये पता चल रहा है कि स्टॉक इस वेव के अंदर कैप्चर है, इस वेव के नीचे आने पे दिक्कत होगी, यानी 128 के नीचे, 130 के नीचे दिक्कत है। तो अब करें क्या वो समझते हैं। हम केस स्टडी कर रहे हैं, हम मान के चलते हैं किसी के पास इस भाव का लिया हुआ हो सकता है या किसी के पास इस भाव का हो सकता है, तो वो अभी की डेट में क्या करे। हम बात करते हैं कि अगर कोई ऑलरेडी इन्वेस्टेड है, ऑलरेडी अगर आप इन्वेस्टेड हैं तो अभी की डेट में क्या क्या ऑप्शंस हो सकते हैं भाई। सबसे पहले देखो कंपनी का फंडामेंटल कैसा है। फंडामेंटल मैं कहूंगा ओके है, क्या बहुत अट्रैक्टिव है? जी नहीं, मैं ऐसा नहीं कह सकता बहुत अट्रैक्टिव है। Looking at the current number, दिसंबर का रिजल्ट क्या आएगा मुझे नहीं पता, लेकिन अभी तक ये कह सकते हैं कि ओके है, फंडामेंटल काफी हद तक ओके है। ऐसा नहीं कि ओके ओके है, काफी हद तक ओके है, लेकिन बहुत ज्यादा अट्रैक्टिव हो ऐसी फिलहाल सिचुएशन नहीं। रीजन is date, जो मुझे थोड़ा सा इशू लगता है, डेट नहीं होना चाहिए। हालांकि कंपनी का मैनेजमेंट कैसे उसको डील करता है वो आगे देखने वाला होगा और वो चार्ट हमें बता देगा। आगे बात करते हैं इसके टेक्निकल की। टेक्निकल क्या है? तो टेक्निकल साइडवेज है। तो एक चीज क्लियर हो जाती है, फंडामेंटली अगर ओके है, साइडवेज अगर टेक्निकल है, स्टॉक अपने हाई से इतना डाउन है, बेस बिल्डिंग हो रही है। ये क्या हो रहा है? This is called BB। BB मतलब बेस बिल्डिंग। यहाँ पे बेस बिल्डिंग हो रही है। तो बेस बिल्डिंग होने के टाइम में मेरे को there is no sense in selling, मेरे को सेलिंग का कोई सेंस नहीं नजर आता, no sense in selling, selling का कोई सेंस नजर नहीं आता। यानी जिसके पास है उसके लिए क्या ऑप्शन होना चाहिए, उसे या तो होल्ड करना चाहिए या फिर नीचे मिलता है तो वो बाय ऑन डिप टाइप की स्ट्रेटेजी अपना सकता है, लुकिंग एट the fundamentals, क्योंकि वो ओके ओके है, खराब नहीं है, ओके फंडामेंटल्स है, तो अगर चाहे तो वो अक्यूमुलेट की स्ट्रेटेजी अपना सकता है। अगेन सेकंड चीज यहाँ पे बात करते हैं, फ्रेश इन्वेस्टमेंट वाले क्या करें, क्योंकि मार्केट में बोला जा रहा है कि ये स्टॉक जो है वो 400-500 जा सकता है, और जो कि देखिए फंडामेंटल्स को देख के लगता भी है कि ग्रोथ आई तो ये कंपनी बहुत जबरदस्त रिटर्न दे सकती है, ये भी सच्चाई है, ये हमें मानना होगा। तो फ्रेश इन्वेस्टमेंट वाले भी क्या कर सकते हैं, सिंपली चीज है, उनको ध्यान रखना होगा कि वो विद एसएल जाना चाहते हैं या विदाउट एसएल। तो विद एसएल वाले ध्यान रखें कि यहां पर वो स्टार्ट कर सकते हैं लेना, स्टार्ट, ऐसा नहीं कि एक बार मिले, स्टार्ट इन पार्ट्स, पार्ट्स में अगर वो लेना चाहे तो ले सकते हैं, और डिप पे मिले तो बेटर होगा, स्टार्ट इन पार्ट्स अगर मिलता है तो बेटर है। और विद एसएल करेंगे काम तो ₹128 का क्लोजिंग जो है वो इंपॉर्टेंट रहेगा लॉन्ग टर्म के लिए। इसके नीचे दिक्कत है, वरना अगर वो बैठना चाहे ऊपर के साइड में तो ध्यान रखिएगा स्टॉक आने वाले 2 साल में, जो मेरी एक्सपेक्टेशंस है 2 इयर्स, अगर परफॉर्मेंस अच्छी रहती है कंपनी की तो 50 to 100% का अपसाइड कैंडिडेट हो सकता है, 50 to 100% upside candidate हो सकता है। बट ध्यान रखिएगा अभी कंफर्मेशंस नहीं है, इंडिकेशंस आए हैं, तो एक थोड़ा सा रिस्की बेट है, तो उसी को जाना चाहिए, तो थोड़ा सा रिस्क लेने को यहाँ पे तैयार हो। विद एसएल वालों के लिए था ये। अब बात करते हैं यहाँ पर विदाउट एसएल वाले, विदाउट एसएल वाले उनको क्या करना चाहिए भाई? उनको ये सोचना चाहिए कि अगर स्टॉक इसके नीचे आया और उनको लगता है कि नहीं मैं टाइम देने को तैयार हूं, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, 5 साल 10 साल भी लगे तो मुझे कोई फर्क नहीं है, उसी को देखना चाहिए भैया, वरना विदाउट एसएल वाले को नहीं देखना चाहिए। Looking at the fundamental, looking at the chart, थोड़ा सा रिस्की है, ये हमें एक्सेप्ट करना होगा। लेकिन हाँ, रिवॉर्ड भी उसी टाइप से है कि अगर स्टॉक चला तो 400-500 की रैली भी कर सकता है, इसमें वो कैपेसिटी है, पोटेंशियल है, हमें मानना होगा। यानी अभी 2026 तक स्टॉक यहाँ से अभी 183 है, यानी यहाँ से सीधा स्टॉक जो है 300 रुपए और 400 के गेट खोल देता है तो बहुत ज़बरदस्त रिटर्न्स मिल सकते हैं इन्वेस्टर्स को, ये हमें मानना होगा। बट वो 26 से पहले हो सकता है कंसोलिडेट भी करे, एक बार में ऊपर नहीं जाएगा, ऊपर जाके फिर गिरेगा, फिर कोई रिजल्ट खराब आएगा, फिर ऐसा करेगा, उसमें फिर आपको मैनेज करना आना चाहिए और आपको स्टिक रहना पड़ेगा कि मुझे उस पर्पज से बैठना है। आगे बात करते हैं यहाँ पे स्विंग वालों के लिए, is there any swing trade opportunity? तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ यस, लेकिन वो कब है? यहाँ पे स्विंग ट्रेड तब है जब 210-15 के ऊपर स्टॉक जो है वो रुक जाए, 210 के ऊपर 15 के ऊपर होगी, उस केस में स्टॉक 235 रुपीस और उसके बाद में अगेन 250 रुपीज़ का है, 250 रुपीज़, 250 के आसपास जा सकता है, 245, 250 और then stock जो है 270 प्लस के स्विंग्स दिखा सकता है। बट ये ध्यान रखना, इसमें स्विंग करो तो keep in mind this is a slow moving stock, ये एक स्लो मूविंग स्टॉक है, आज तक इसने स्लो मूविंग दिया है, तो हमें मेमोरी में रखना चाहिए कि अगर हम स्विंग कर रहे हैं तो स्लो मूविंग है तो पार्शियल प्रॉफिट बुकिंग जरूरी होगी, वरना हमारा पहला टारगेट आया फिर साला स्टॉक नीचे आ जाएगा, फिर प्रॉब्लम करेगा, तो बेटर होगा पार्शियल प्रॉफिट बुकिंग हमें करते हुए ही काम करना होगा। स्विंग कब है? यस, 210-15 के ऊपर रेंज के जाने के बाद हमें देखना है, फिलहाल अभी स्विंग नहीं है तो 210-15 के ऊपर देखना चाहिए, फिलहाल देखने का काम नहीं है। और इस चीज़ को समझना है कि इस वेव के अंदर जो है वो स्टॉक फिलहाल कैप्ड है, इस वेव से जब निकलेगा यहाँ पे तब जाके कुछ मोमेंटम क्रिएट होगा स्विंग वालों के लिए। ओवरऑल देखा जाए तो रेन इंडस्ट्री एक खराब कंपनी नहीं है, रेन इंडस्ट्री एक अच्छा बिजनेस है, अच्छी कंपनी है, काफ़ी फैला हुआ बिजनेस है इनका। दिक्कत सिर्फ यह है कि कंपनी के ऊपर डेट ज़्यादा है और कंपनी उस तरीके से अपने आप को यूटिलाइज नहीं कर पा रही जिस तरीके से किया जाना चाहिए, वो परफॉर्मेंस नहीं ला पा रही है।
तो अगर वो परफॉर्मेंस आती है, कंपनी उस हिसाब से परफॉर्म करती है, तो यहाँ पे अच्छे रिटर्न्स भी हमें देखने को मिल सकते हैं। साथ में कंपनी में जो FIIs का हमने इन्वेस्टमेंट देखा था, उसमें इस कंपनी में मोनीश पाबरई जो है वो एक बहुत बड़े इन्वेस्टर है। उनका इन्वेस्टमेंट है वो FII के थ्रू ऐसे है कि वो अमेरिका में रहते हैं और वो जो अपनी कंपनी से इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं वो वहीं पर रजिस्टर है, तो वो FIIs की कैटेगरी में काउंट होते हैं। उनका भी इसमें अच्छा खासा इन्वेस्टमेंट है, लेकिन वो काफ़ी समय से है, उनको तो रिटर्न्स कुछ भी नहीं मिले होंगे, काफ़ी समय से है वो उनका इन्वेस्टमेंट, तो उनका भी इसमें इन्वेस्टमेंट है। ये भी एक चीज़ है जो हमें ध्यान में रखनी होगी। बट ओवरऑल देखा जाए तो थोड़ा सा जो रिस्क लेना चाहते हैं उनके काम का है। और अगर मेरे को इसमें जाना हो तो I would definitely go with stop loss. मैं बिना स्टॉप लॉस इसमें नहीं जाऊंगा, इन्वेस्टमेंट पर्पज से भी मैं उसके बिना इसमें नहीं जा पाऊंगा। आपसे ऐसी मुलाकात होती रहेगी। आपका किसी स्टॉक पे कोई कमेंट हो, कमेंट बॉक्स में आप बता सकते हैं। और ऐसी एनालिसिस सीखने के लिए आप वेव एनालिसिस में आइए, इस नंबर पर व्हाट्सअप कर सकते हैं, सेंड वेव एनालिसिस डिटेल, या फिर हमारी किसी भी सर्विस के रिगार्डिंग जानना है व्हाट्सअप करिए। कॉल करेंगे तो आपका कॉल हाथों हाथ कट हो सकता है, इस बात का ध्यान रखिएगा। आप व्हाट्सअप करेंगे तो आपको जल्दी या क्विक रिप्लाई मिल सकते हैं, इस बात को आप विशेष ध्यान रखिए। तो वेव एनालिसिस एक ट्रेनिंग प्रोग्राम है जहां 1-to-1 आप मेरे साथ सीखते हैं और सीखने के साथ ही आप अपने आप को उस कैटेगरी में पाते हैं जहां पे आप ऐसी एनालिसिस खुद से भी कर सकते हैं। बट आपको पहले सीखना होता है। 1-to-1 मैं इसीलिए सिखाता हूं ताकि एक बैच में मेरे पास एक इंसान रहे, 50 लोग ना रहे, मैं एक टाइम पे एक इंसान को डील कर सकता हूं। और अगर आप चैनल की मेंबरशिप लेना चाहें, डायमंड मेंबरशिप लेके आप हमारे साथ कनेक्ट हो सकते हैं सपोर्ट रेजिस्टेंस जानने के लिए, और आप STP chart scanner लेकर हमारे साथ कनेक्ट हो सकते हैं जहां पे हम उन चार्ट्स को आपके साथ शेयर कर देते हैं जहां पर कोई ब्रेकआउट या फिर रिवर्सल आने वाला हो। अगले वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।
Investments in securities markets are subject to market risks. Read all the related documents carefully before investing.